अब आपको सीधे रुख कर लेते हैं राश्टुपती भवन का जहां पर एक विशेश कार्शम आज के इस मौके पर आयुजित किया गया है जिसमें देश की तमाम जानी मानी गर्मान्य शक्सियत की मौजूद्गी है राश्टुपती भवन में आठ होम रिसेप्शन का आयु स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त और गर्तंत्र दिवस 26 जंबनी के खास मौके पर आठ होम रिसेप्शन का योजन किया जाता है जिसकी ये तस्वीरें इस वक्ट टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिन्होंने आज ही लाल किले प पर तिरंगा फेरा कर अगले पांच सालों का खाका रखा कि दुनिया की तीसरी अर्थ व्यवस्ता हिंदुस्तान कैसे बनेगा उसको लेकर विस्तार से जिक्र करते वे पीम आज नज़र आए और वहीं शाम को आदेख पा रहे हैं एक तरफ उप राश्चुपती जगदी इस वक्त मौझूद हैं उन सभी से एक के करके मुखातिब होती हुई देश की राश्चुपती द्रोपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी कतारों में खड़े हुए हैं नबे से सौ लोगों की तकरीवन तादाद होती है जो इस कारुक्रम का हिस्सा ब सबसे आगे आपने देखा राश्चुपती द्रोपदी मुर्मू के सरसे अपने महमानों का स्वागत करती हुई उनके ठीक पीछे उप राश्चुपती जगदीब धंकर सभी का अभिवादन स्विकार करते हुए और फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक एक करके सभ तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहे हैं और सभी के चहरे यकिनन के सरसे खिले हुए हैं इन तस्वीरों को देखकर ही आप अंदाजा लगा सकते हैं यह तस्वीरे बहत खास है राश्च्रपती भवन में आट होम रिसेप्शन का यह पूरा का पूरा कारुक्रम तमाम को आपको दिखाई दे रहे हैं कोछ चेहरे राजनेताओं के हैं जैने आप प हैचानते हैं हरोज देखते भी हैं तीवी पर अलग-अलग सोर्शल मीडिया पर दूसरी तरफ विदेश्ों के वो तमाम मेहमान, राजनैक भी आपको ٹीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे है प्रधानमंत्री जिन से मुलाकात करते हुए कई उद्योगपती भी शामल होते हैं इस कारक्रम में मीडिया जगत से भी कुछ शक्सेतों को बुलाए जाता है तो ये कारक्रम जिसमें प्रधानमंत्री नरेन रुमूदी एक एक करके सभी से मुलाकात करते हुए इन तस्वीरों में इस वक्त आपको दिखाई दे रहे हैं स्वतंत्रता दिवस के संध्या पर ये कारक्रम आयोजित किया जाता है राश्रपती द्रोपुदी मुर्मु की ओर से इस कारक्रम में आये सभी महमारों का स्वागत किया जाता है सबसे पहले उन्होंने ही एक एक करके सभी से मुलाकात की उसके बाद उप राश्रपती जग्द्धनकर के तस्वीरे आप देख रहे हैं सभी के चहरे भी खिले हुए हैं हाथ जोड़कर सभी का वो अभिवादन स्विकार करते हुए और वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक एक करके सभी से मुलाकात करते हुए उम्मीदों का नया भारत कैसे अपनी उडान को और रफ्तार दे इसी की कोशिश आज पूरे दिन एक संकल्प के साथ देशवासियों ने ली है और ये तस्वीरे राष्टपती भवन में अट होम रिसेप्शन की